सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। भाइयों बहनों, आप सबके लिए सुबह का ये जो वीडियो लेकर के आए हैं, इसमें बहुत ही बढ़िया सी जानकारी है। चना दाल की आपूर्ति के लिए बजट का आवंटन हो चुका है, यानी चना दाल के लिए बजट जारी हो चुका है। आइए इस वीडियो को पूरा देखते हैं। एक अरब बानवे करोड़ उनतीस लाख तिरसठ हजार सात सौ निन्यानवे का पूरा ये बजट है जो कि चना दाल के लिए है और नेफेड वालों को इसके लिए भेज दिया गया है। तो चलिए बढ़ते इस वीडियो की तरफ, लेकिन आप सबसे कहना चाहूंगा कि नववर्ष 2023 आज से शुरू हो चुका है और आज आप सभी भाई बहनों को जो भी ऑल इंडिया परिवार से पहले से जुड़े हैं या नए नए जुड़े हैं, सबको नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं हैं। उम्मीद करूंगा कि इस नए साल में आप सबके लिए कुछ ऑल इंडिया और बेहतर कर पाए, जैसा कि कोर्ट की तरफ से जो कार्रवाइयां होनी है, जो प्रयास होने हैं ऑल इंडिया और सभी भाई बहनों के तरफ से, उनमें हम सबको जीत मिले ताकि हमारी आंगनबाड़ी बहनों के घरों में भी खुशियां आएं। तो कोशिश यही रहेगी कि 2023 में कुछ अच्छा हो जाए। बाकी आप सब बहनें जो अलग से कुछ अच्छा करना चाहें अपने जीवन में, उसके लिए भी अगर आप कुछ सोच रही हैं इस नए साल करने के लिए, तो आप उसको भी जरूर करें। जब किसी भी चीज को आप करती हैं तभी उसके होने की कुछ जो है संभावनाएं बनती हैं। तो किसी चीज को केवल सोचने से ही वो पूरी नहीं होती, थोड़े-थोड़े प्रयास भी लगाने पड़ते हैं। तो किसी भी कार्य को अगर आप इस साल करना चाह रही हैं तो उसको शुरू कर दीजिएगा, और कल से नहीं आज से ही शुरू कर दीजिएगा, थोड़ा-थोड़ा करके, जो भी आपके लक्ष्य हो, जिस भी तरह के हों। अब चलते हैं इस वीडियो की तरफ। महावीर प्रसाद गौतम जी संयुक्त सचिव हैं उत्तर प्रदेश शासन में। उन्होंने यह लेटर अपने बाल विकास विभाग में निदेशक जी को भेजा है, 28 दिसंबर को भेजा है। अब देखिएगा इस लेटर में क्या लिखा। विषय में लिखा गया है कि अनुपूरक पुष्टाहार योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2022-23 के तृतीय त्रैमास के लिए नेफेड को चना दाल की आपूर्ति के लिए अग्रिम भुगतान के संबंध में। साथ ही उन्होंने और लिखा कि उक्त के क्रम में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि प्रदेश की बाल विकास परियोजनाओं में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों पर अनुपूरक पुष्टाहार योजना के अंतर्गत निर्धारित मानकों के अनुरूप लाभार्थियों को चना दाल के रूप में पुष्टाहार की आपूर्ति के लिए रुपए लिखे हैं एक अरब बानवे करोड़ उनतीस लाख तिरसठ हजार सात सौ निन्यानवे इतने के अग्रिम की स्वीकृति एवं उक्त अग्रिम का भुगतान नेफेड को एसएनए खाते से किए जाने की निम्नलिखित शर्तों और प्रतिबंधों के अधीन श्री राज्यपाल महोदय सहर्ष स्वीकृति प्रदान करते हैं। साथ ही उन्होंने और नियमों में लिखा कि उक्त धनराशि का अग्रिम आहरण वित्त यानी कि लेखा अनुभाग एक के कार्यालय ज्ञाप संख्या दी है पंद्रह ग्यारह सत्रह की और बीस दस उन्नीस सौ की, साथ ही दस छह दो हजार ग्यारह की और अठारह नौ दो हजार सत्रह की। इनमें निहित जो भी शर्तें हैं, जो भी प्रतिबंध हैं, उनके अधीन ही किया जाएगा। इस संबंध में निर्गत वित्तीय स्वीकृति संबंधी शासनादेश में निर्धारित शर्तों, प्रतिबंधों का पूर्णतः अनुपालन भी सुनिश्चित किया जाएगा। खास ध्यान देना, इस वाले बजट के समायोजन के लिए भी यहां पर लिखा है और इसीलिए कहता हूं कि वीडियो को बहनों पूरा देखा करें। अब देखो अगली लाइन में क्या है कि धनराशि का अग्रिम आहरण वास्तविक आवश्यकता के आधार पर किया जाएगा और अग्रिम आहरण के फलस्वरूप शासन को यदि कोई हानि होती है तो उसके लिए संबंधित आहरण वितरण अधिकारी पूर्ण रूप से उत्तरदायी होंगे। एक बार में एक माह के अनुमानित आवश्यकता के बराबर की धनराशि अग्रिम के रूप में आहरित की जाएगी। योजना से संबंधित भारत सरकार, राज्य सरकार की सुसंगत गाइडलाइन और नियमों का पालन भी किया जाएगा। लास्ट में छठा जो पॉइंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लिखा है कि पूर्व में स्वीकृत की गई सभी अग्रिम धनराशि का समायोजन दिनांक 31 मार्च 2023 तक अवश्य कर लिया जाए। यानी लिखा है कि पहले जो भी स्वीकृत की गई समस्त जितनी भी अग्रिम धनराशि थी उस सबका समायोजन 31 मार्च तक 2023 में कंप्लीट कर लो, क्योंकि मार्च के बाद अप्रैल से फिर क्या होगा, फिर नया वित्तीय वर्ष लागू हो जाएगा और इसीलिए इस वाले वित्तीय वर्ष के लिए 31 मार्च तक समय है। जितना भी ये धनराशि सब जारी हुआ है पहले और अब का टोटल का टोटल समायोजन 31 मार्च तक करने के लिए बोला जा रहा है। अब चलते हैं आगे और भी आपको कुछ दिखाते हैं। एक तो जानकारी ये कुसुम बहन मऊ जिले से इनके द्वारा भेजी गई। जिला कार्यक्रम अधिकारी आईसीडीएस जो कि मऊ जिले के 27 दिसंबर को उन्होंने लेटर निकाला और लेटर उन्होंने जो है अजीत कुमार सिंह जी हैं जिला कार्यक्रम अधिकारी मऊ जिले में, उनका लेटर है। और मऊ जिले में जो कि रानीपुर परियोजना पड़ती है वहां के बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के लिए लेटर लिखा गया कि पोषण ट्रैकर पर पंजीकृत लाभार्थी के आधार सत्यापन और वास्तविक लाभार्थी के फीडिंग के संबंध में है। साथ ही साथ उन्होंने लिखा कि 15/12/2022 जो समस्त जिलाधिकारी उत्तर प्रदेश को संबोधित एवं समस्त जिला कार्यक्रम अधिकारी को पृष्ठांकित है, आंगनबाड़ी केंद्र के लाभार्थी के पोषण ट्रैकर पर आधार सत्यापन की समीक्षा में पाया गया कि अब तक मात्र छियानवे दशमलव छह परसेंट लाभार्थियों का ही आधार सत्यापन पोषण ट्रैकर पर किया गया है। भारत सरकार द्वारा दिनांक 31 दिसंबर तक पोषण ट्रैकर पर आधार सत्यापित लाभार्थी के लिए अनुपूरक पुष्टाहार कार्यक्रम के अंतर्गत खाद्यान्न व बजट का आवंटन किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। वित्तीय वर्ष 2022-23 के तृतीय त्रैमास जो कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इसके लिए अनुपूरक पुष्टाहार मांग पत्र जनपदों के द्वारा उपलब्ध कराई गई। आंगनबाड़ी केंद्रों के लाभार्थी पोषण ट्रैकर पर आधार सत्यापित लाभार्थी, इनमें अधिक लाभार्थियों की संख्या प्रेषित की गई है। साथ ही अनेकों जनपदों द्वारा पोषण ट्रैकर पर आधार सत्यापित लाभार्थियों से कम संख्या प्रेषित की गई है। कार्यालय की पत्र संख्या दी है इक्कीस बारह बाईस आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंजीकृत शत प्रतिशत लाभार्थी का आधार फीडिंग एक सप्ताह के अंदर पोषण ट्रैकर पर अनिवार्य रूप से कराने के निर्देश दिए गए हैं। तो इसी अनुसार उन्होंने कहा है कि परियोजना के पुष्टाहार डीआई के अनुसार और पोषण ट्रैकर पर फीड लाभार्थी का निरंतर, यानी यहां पर जो अंतर है सॉरी वो निम्नवत है। तो डिफरेंस देखिएगा यहां पर जो कि आया है, परियोजना का नाम, पोषण ट्रैकर पर फीड लाभार्थी की संख्या, डीआई के अनुसार लाभार्थी की संख्या, अंतर कितना आया, और पोषण ट्रैकर पर फीड लाभार्थी कितने, डीआई के अनुसार कितने, वो तीन से छह वाले, और फिर जो है यहां पर गर्भवती धात्री, इन सबका सबका अलग अलग दिया है, जो कि पोषण ट्रैकर पर और डीआई में जो कि अलग अलग दिख रहे हैं। तो अलग अलग नहीं दिखने हैं, जो डीआई जाए उतना ही फीडिंग रखो। अब देखो, पोषण ट्रैकर पर वास्तविक लाभार्थी का शत प्रतिशत आधार फीडिंग दिनांक तीस बारह बाईस तथा अनिवार्य रूप से कराना सुनिश्चित करें। डीआई का पोषण ट्रैकर पर फीड लाभार्थी को ही वास्तविक लाभार्थी मान जो है मानते हुए आवंटन किया जाएगा। शत प्रतिशत आंगनबाड़ी केंद्रों के लाभार्थियों को पुष्टाहार से संबंधित यानी लाभान्वित भी किया जाएगा। विलंब इस कार्य में नहीं होने चाहिए, लापरवाही अगर होती है तो फिर उसके लिए विभागीय कार्रवाई कर दी जाएगी। इस तरह से ये लेटर आया, काफी इंपॉर्टेंट रहा, क्योंकि मैंने एक बार तो बताया नहीं, मैंने पिछले सप्ताह भर से ज्यादा समय से बार बार कहा है कि 31 दिसंबर तक जिनको भी फीडिंग करनी है वो अपनी कर लें, जिनको भी लाभार्थियों का सत्यापन करना है वो कर लें। डीआई जा रही है अगले तीन माह जनवरी फरवरी मार्च के लिए, और जो भी आना होगा राशन बस उन्हीं का फिर आएगा। फिर आप सोच लें कि जनवरी में बढ़वा लेंगे तो नहीं बढ़ेगा, जितने जाएंगे डीआई जारी होगी उतना ही राशन आएगा और उतना ही आपको लेना पड़ेगा। और अगर इस भी चीज को किसी ने गंभीरता से नहीं लिया तो फिर भाई वो उसकी कमी है, क्योंकि ऑल इंडिया ने पिछले सात दिनों में इकतीस के पहले खूब जम करके इन मुद्दों पर चर्चा की है, पोषण ट्रैकर वाले लाभार्थियों की फीडिंग और इन चीजों पर। अब रह गए होंगे सो रह गए होंगे, अपनी कमी के चलते रह गए होंगे। बाकी ऑल इंडिया ने पूरा प्रयास किया कि हर बहन को मदद मिले और किसी भी बहन को कोई दिक्कतें ना आए। अब देखो, हमारा आंगन हमारे बच्चे, ये जो कार्यक्रम है इसके आयोजन के संबंध में है। वैसे काफी जगह ये कार्यक्रम काफी पहले से भी आयोजन इसका हो रहा है। आए दिन बच्चे क्या कर, जो है बहनें क्या करती हैं कि वहां के फोटो भेजती हैं। अब ये इदईपुर पड़ता है, इंदईपुर ऐसे ही है, देवरिया में है ये, और वहां से ये खबर है कि विकासखंड बसखारी और रामनगर में शुक्रवार को हमारा आंगन हमारे बच्चे नामक योजना के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान उपस्थित शिक्षक, अभिभावक, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, इनको कार्यक्रम की महत्ता को स्पष्ट करके उसकी रूपरेखा भी प्रस्तुत की गई है। तो ये जानकारी है। तो इस तरह से आया है। बसखारी में खंड शिक्षा अधिकारी के के सिंह, इन्होंने कहा कि खेल खेल में बच्चों के माध्यम से बच्चों को शिक्षा देकर रुचिकर बनाया जा सकता है। तो इस तरह से शिक्षा के प्रति आकर्षण पैदा करना बहुत आवश्यक है, इसके बारे में भी बोला गया। तो यही सब है, बाकी जो भी लक्ष्य हैं वो सब रखे गए हैं कक्षा एक दो तीन वालों के, वो सब बताया होगा। निपुण भारत के तहत जो लक्ष्य होते हैं, और ऑल इंडिया ने तो कई बार आपको निपुण भारत के लक्ष्य बताए हैं, बाल वाटिका के बारे में चर्चा की है, सब कुछ बताया है। अब देखो अगला एक आर्टिकल है, एक लाख चौहत्तर हजार बच्चों को लगेगा एएमआर का टीका, ये भी मुझे लगता है पहले इस पर भी हम चर्चा कर चुके हैं, अगर नहीं की है तो देख लीजिएगा। तो बता रहे कल से चलेगा विशेष टीकाकरण अभियान और इससे इन बच्चों के खसरे से सुरक्षा मिलेगी। पांच वर्ष तक के बच्चों को दिया जाएगा टीका। तो विशेष टीकाकरण अभियान में डेढ़ से पांच वर्ष के जो बच्चे हैं मीजल्स रुबेला का टीका इनको दिया जाएगा। सबसे पहले टीके से वंचित चल रहे बच्चों को एमआर का टीका दिया जाएगा। इसके साथ दोनों डोज ले चुके बच्चों को फिर बूस्टर डोज लगाई जाएगी। अब मुझे याद आया, सरकारी ऑफिशियल आदेश भी मैंने दिखाया है इसी बारे में, तो आप लोगों ने अगर डेली खबरें देखी हैं तो पता होगा। एएमआर विशेष टीकाकरण अभियान के लिए तैयारी पूरी कर ली गई है। एक जनवरी से टीकाकरण अभियान शुरू होगा। टीम के कार्यों की निगरानी के लिए सुपरवाइजर की तैनाती की गई है। विशेष टीकाकरण अभियान में डेढ़ से पांच वर्ष के बच्चों को टीका दिया जाएगा। Doctor KP Singh, DIO, deputy CMO, जिनकी तरफ से ये मैटर सामने आया है। और टीकाकरण में एक भी बच्चा ना छूटे इसके बारे में भी बोला गया। ऐसे के बहन है मार्की जो कि कुशीनगर से आती हैं और इनको जो है वहां पर ये सर्टिफिकेट उन्होंने अपना अर्ली चाइल्डहुड वाला डाउनलोड किया है, ईसीसीई वाला, तो उन्होंने चौदह मॉड्यूल कंप्लीट कर लिए होंगे। अब दोस्तों आज के इस वाले वीडियो को हम क्या करते हैं, यहीं तक रखते हैं और अगले वीडियो में आपको मिलेंगे। लेकिन मैं जाते जाते फिर कहना चाहूंगा, वीडियो देखने वाले सभी भाई बहनों को नववर्ष 2023 की बहुत बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद और प्रयास पूरे यही रहेंगे कि यहां पर जो है 2023 में कुछ अच्छा हो, हमारी बहनों के लिए भी जो है कुछ अच्छा हो, उनके घर में खुशियां आए, जो लड़ाई छेड़ी जाएगी 2023 में वो सफल हो, इसी की हम सब कामना करेंगे इस नव वर्ष में। धन्यवाद।
बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है।